नमस्कार, InKhabar आप देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बरखा शर्मा। बात हम पाकिस्तान की करने वाले हैं। दरअसल हर मंच पर बेइज्जती होने के बावजूद भी पाकिस्तान का शायद मन अब तक भरा नहीं है। ये कहने के बहुत सारे कारण हमारे पास हैं और वो कारण हम आपको लगातार गिनवाते भी रहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे मुद्दों को लेकर वो कितना संजीदा दिखता है, ये बातें हमने देखी हैं। अब देखिए, कश्मीर के मुद्दे की अगर हम बात करते हैं तो उसको इतना सीरियसली वो लेकर बैठा है कि उसे ये समझ ही नहीं आ रहा है कि ये हमारा आंतरिक मामला है। भारत को समर्थन मिल चुका है तमाम देशों का कि पाकिस्तान को कोई ज़रूरत नहीं है भारत के आंतरिक मामलों में बोलने की, लेकिन उसके बावजूद भी जाहिर तौर पर उसे बहुत खुशी मिलती है। अभी क्या कुछ यूएन में हुआ है, imran khan का स्पीच यहाँ पर कैसा रहा था, वो भाषण जो पंद्रह मिनट का वक्त होता है, इससे वो पचास मिनट से ज़्यादा जब खींच गए थे, उसी में जो खींच थी वो समझ में आ गई थी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी बात को रखना उनके लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है, भले ही वो बात गलत क्यों ना हो। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो चल रही हैं। दरअसल ये बात हम दोहरा क्यों रहे हैं कि पाकिस्तान अपनी बेइज्जती कराते थकता नहीं है। दरअसल हुआ क्या है कि युगांडा की राजधानी कंपाला में चौंसठवें राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन की महासभा हो रही थी और इसी दौरान पाकिस्तान का जो संसदीय प्रतिनिधिमंडल था उसने एक बार फिर से कश्मीर का मुद्दा वहां पर उठा दिया, फिर से उसके बारे में वहां पर बातचीत की गई और सिर्फ बातचीत नहीं की गई, अपनी खींच नहीं निकाली गई। ये कहा जा रहा था वहां पर कि सेना ने, भारतीय सेना ने कश्मीर को एक तरह से बंधक बना रखा है। इस तरह के झूठे और दोगली बातें पाकिस्तान की ओर से की जा रही हैं लगातार। जब ये बात यहाँ पर कही गई तो उसके बाद भारतीय संसदीय प्रतिनिधिमंडल की जो सदस्य वहां पर मौजूद थीं, उन्होंने पाकिस्तान को आईना दिखाया और बताया कि जो सैनिक शासन की परंपरा है ना, वो सिर्फ पाकिस्तान में देखने को मिलती है, भारत में नहीं। हम इस तरह की कोई परंपरा जो है उसे फॉलो नहीं करते हैं। पाकिस्तान को शायद सब अपने ही जैसे नज़र आते हैं, मानवाधिकारों की वो बात करता है, लेकिन किस तरह से उसी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया जाता है न्यूयॉर्क में, खुद उनके प्रधानमंत्री के भाषण से पहले, ये सब भूल जाता है पाकिस्तान। यही समस्या है उसकी। लेकिन शायद ये अंत नहीं होगा उसकी बेइज्जती का, क्योंकि आगे भी वो इसी तरह के काम करता रहेगा, अपनी बातों को रखता रहेगा, भले ही वो सरासर गलत ही क्यों ना हो। हमारी तमाम वीडियोस आपको पसंद आती हैं तो उन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।